नमस्कार, the legal Indian के इस एपिसोड में आपका फिर से स्वागत है। दोस्तों, नए स्टूडेंट्स या फिर वैसे स्टूडेंट्स जो LAW की पढ़ाई कर रहे हैं या फिर recently bar council of India में इनरोल कराया है, वो लगातार ये क्वेश्चन पूछते रहते हैं मैसेज के माध्यम से या फिर पर्सनली हमारे चैम्बर में आकर के कि आखिर कुछ टिप्स उन्हें दिया जाए ताकि लिटिगेशन में, वकालत में उनको फायदा पहुंचे। आज के इस वीडियो में हम कुछ ऐसे ही टिप्स की बात करेंगे और Advocacy के कुछ रूल्स के बारे में डिस्कस करने का प्रयास करेंगे जो कि नए स्टूडेंट्स को, नए LAW ग्रेजुएट्स को, नए लॉयर्स को जरूर ध्यान देना चाहिए। सबसे पहली बात तो यह है कि Advocacy का जो प्रोफेशन है वो एक फुल टाइम प्रोफेशन है। यदि आप ये सोचेंगे कि आधा दिन हम लिटिगेशन कर लेते हैं, उसके बाद कुछ और कर लेते हैं, रात में कुछ और कर लेते हैं, ऐसे नहीं चलने वाला। ये कंप्लीट फुल टाइम प्रोफेशन है और इसे पूरा करने के लिए एक टीम वर्क की जरूरत होती है। अकेले आप Advocacy कर लें ये बहुत ही मुश्किल होता है। दूसरी बात यह है कि जो ग्रोथ है Advocacy में वो स्लो होगा, धीरे होगा। यदि आप ये सोचेंगे कि रातों रात आप बहुत बड़े वकील बन जाएं या रातों रात आप करोड़पति हो जाएं, बहुत सारे पैसे आ जाएं, ये पॉसिबल नहीं है। इसका ग्रोथ बहुत स्लो है, लेकिन यदि आप निरंतर प्रयास करते रहेंगे, निरंतर मेहनत करते रहेंगे, Advocacy के काम को अच्छे तरीके से सीखेंगे, तो जाहिर सी बात है एक समय ऐसा आएगा जब आपको मुंह मांगा फी आपको क्लाइंट देंगे और दे करके जाएंगे। तो ये एक बस समय की बात है। जब आप शुरुआत में लिटिगेशन शुरू किया है तो ये सारी चीजों का आपको ध्यान में रखना पड़ेगा। थोड़ा समय लगता है तो थोड़ा पेशेंस रखें। और इस तरीके की बातें आपके समाज में यदि हो रही है, आसपास के लोग कर रहे हैं कि देखो उसका बेटा तो सरकारी जॉब कर लिया तो इतना पैसा आ रहा है, उसके पास ये है वो है गाड़ी है, इसको नजरअंदाज करें, इसको आप बिल्कुल इससे बचें और जो भी एनर्जी है, जो भी टाइम है, वो अपने काम को करने पे लगाएं। यदि आप काम को सही से सीख लेंगे तो आगे आप इतनी ऊंचाई तक पहुंच सकते हैं जितनी ऊंचाई तक आप किसी सरकारी जॉब में करके नहीं पहुंच सकते। अगली बात बहुत इंपॉर्टेंट है, जो भी Law Students लिटिगेशन के क्षेत्र में आना पसंद करेंगे उनको ये बात ध्यान में रखनी चाहिए कि उनको सारा का सारा अपना एनर्जी काम को सीखने पे लगाना चाहिए। किस तरीके से कैसे केसेस किए जाते हैं, कैसे ड्राफ्टिंग होता है, क्या आर्गुमेंट हो सकते हैं, क्या काउंटर आर्गुमेंट हो सकते हैं, कैसे फाइलिंग होता है, किस तरीके से LAW में चीजें चलती है, केसेस को अंजाम देने के लिए क्या-क्या चीजों की जरूरत होती है, उन तमाम चीजों को आपको सीखना पड़ेगा। अपनी सारी एनर्जी इसी पे फोकस कर दें, कैसे सीखना है। जब आप ये चीज आप सीख लेंगे तो उसके बाद आपको कोई नहीं रोक सकता, आपकी ऊंचाई बहुत ऊपर चली जाएगी। यदि आप हिमालय पे भी चले जाएं तब भी क्लाइंट वहां पे भी पहुंच जाएगा और कहेगा वकील साहब मेरा केस देख लीजिए, क्योंकि आप काम जानते हैं, आपका डेडिकेशन है, आप एक अच्छे ह्यूमन बीइंग हैं। अगला जो पॉइंट है वो बहुत इंपॉर्टेंट है। कई बार ऐसा होता है कि जब आप Advocacy कर रहे हैं तो आपके पास अलग-अलग तरीके के केसेस आते हैं। कुछ केसेस ऐसे आते हैं जिसमें क्लाइंट आपको उसी समय पैसा देता है, कुछ क्लाइंट्स ऐसे आते हैं जो पैसा नहीं देना चाहता है। एक बात Young Advocates को समझना चाहिए, चाहे आप क्लाइंट से पैसा लिए हो या नहीं लिए हो, इससे फर्क नहीं पड़ता। एक बार जब आपने क्लाइंट को कह दिया कि हां मैं तुम्हारा काम करूंगा, उसके बाद चाहे वो पैसा दिया हो, नहीं दिया हो, कम दिया हो, ज्यादा दिया हो, इससे फर्क नहीं पड़ता। एक बार आपने एक्सेप्ट यदि कर लिया उसका केस, तो उसी डेडिकेशन के साथ उसे करना है, चाहे वो पैसा दिया हो या नहीं दिया हो। ऐसा नहीं होना चाहिए कि जो पैसा ज्यादा दिया है उसका काम आप बहुत अच्छे तरीके से करें, फुल सिंसियरिटी के साथ करें, और एक गरीब व्यक्ति जिसके पास पैसा नहीं है वो पैसा आपको नहीं दे पाया है और आपने केस कर लिया है, केस ले लिया है, आगे प्रोसीड कर गए हैं, और फिर आप लैकडेस्कल अप्रोच यदि रखेंगे कि अरे यार ये तो पैसा ही नहीं दिया, क्यों फालतू इसमें इतना एनर्जी वेस्ट करना, यह काम नहीं करना है। इस बात को ध्यान से समझ लें। यदि आपको केस नहीं करना है तो पहले ही मना कर दें कि भाई आप किसी दूसरे वकील साहब के पास चले जाएं, मेरे पास समय नहीं है। लेकिन यदि आप एक बार एक्सेप्ट करते हैं तो उसको फुल एनर्जी के साथ आपको करना चाहिए। एक लास्ट बात जो मैं तमाम लोगों को बताना चाहूंगा कि Advocacy का जो ये प्रोफेशन है वो बहुत डायनामिक इन नेचर है। यहां पे हर दिन LAW चेंज होते हैं, नए LAW बनते हैं, पुराने LAW रिपील भी होते हैं। रिसेंटली हमने देखा फार्म LAW से रिलेटेड लॉज बने थे जो कि माननीय सुप्रीम कोर्ट के द्वारा स्टे कर दिया गया था, अब उसे रिपील कर दिया गया। एक law स्टूडेंट के हैसियत से हम बात करें तो जब LAW बना था फार्म LAW पे, तब हमने पढ़ा था उसको एक एक सेक्शंस में जाकर के, और क्यों स्टे हुआ यह भी हमने पूरा जजमेंट पढ़ा सुप्रीम कोर्ट का, और उसके बाद जब वो रिपील हो गया तो भी आपको पढ़ना है। मतलब यह हुआ कि जो भी चेंजेस हो रहे हैं उसे आपको ट्रैक करना है। यदि आप अपने आप को न्यू लॉज से अपडेट नहीं करेंगे तो जाहिर सी बात है आपका जो ज्ञान है वो शार्प नहीं हो पाएगा, फिर आगे चल करके आपको परेशानी होगी। इसीलिए निरंतर आपको पढ़ना है। पढ़ना एक आपका पैशन होना चाहिए। यदि आप नई चीजों को पढ़ने की इच्छा नहीं रखते तो ये Advocacy बहुत टफ हो जाएगा आपके लिए, ये बहुत चैलेंजिंग जॉब है, बहुत मुश्किल होगा। इसीलिए अभी से ही इन तमाम चीजों का ध्यान रखें, अपना मेंटल मेकअप उस तरीके से करें, तभी आप इस प्रोफेशन में बहुत आगे बढ़ सकते हैं। और इस प्रोफेशन में आप इतना आगे बढ़ सकते हैं जितना आप सोच भी नहीं सकते। इस प्रोफेशन में आगे बढ़ने के लिए सबसे इंपॉर्टेंट बात जो कि मैंने बताया है कि निरंतर मेहनत करते रहना है। सबसे पहले काम सीखने पे ध्यान देना है, पैसे पे ध्यान नहीं देना है। जब आप काम को अच्छे तरीके से करेंगे तो पैसे की चिंता इस प्रोफेशन में नहीं होगी। और इसके साथ-साथ अपने आप को नए लॉ से अपडेट भी करते रहना है। आशा करता हूं कि इस छोटी सी जानकारी से आपको जरूर कुछ नया सीखने को मिला होगा। यदि ऐसा है तो इस वीडियो को वाइडली शेयर करें और हमारे इस चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें ताकि इसी तरीके का ऑथेंटिक लीगल इंफॉर्मेशन आपके डोर स्टेप तक मैं पहुंचाता रहूं। चलिए फिर से मिलते हैं किसी और टॉपिक में, तब तक के लिए नमस्कार, जय हिंद।